सभी को नमस्कार। Seventy BPSC mains foundation batch number six, ये बैच 10 फरवरी से स्टार्ट हुआ है और पहला सब्जेक्ट इंडियन हिस्ट्री और बिहार का जो इतिहास है या आर्ट एंड कल्चर से शुरू है। तो पहला टॉपिक जो 10 फरवरी से लेके 12 फरवरी के बीच में दिया गया है वह आपका है रिवोल्ट ऑफ 1857, अठारह सत्तावन की क्रांति। इस टॉपिक का डिटेल में वीडियो आप लोग को प्रोवाइड कर दिया गया है। इस टॉपिक का नोट्स या study material Hindi and English में भी दे दिया गया है। उम्मीद है कि आप लोगों ने वीडियो भी देख लिया होगा, नोट्स भी पढ़ लिया होगा और ठीक-ठाक नॉलेज इस टॉपिक के बारे में आपको हो गया होगा। अब बात आती है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना, लिखने का प्रैक्टिस करना। आप लोग को दो पेज में क्वेश्चन दिया गया है। एक तो यहाँ देखिए पहला पेज में चार क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। इस चार क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन लॉन्ग है, दूसरा भी क्वेश्चन लॉन्ग है, तीसरा क्वेश्चन शॉर्ट है, तीसरा क्वेश्चन भी शॉर्ट है। एक पेज का और क्वेश्चन दिया गया है जिसमें सब मिला के पांच क्वेश्चन है। पांच में से पहला, दूसरा, तीसरा, ये जो चौथा क्वेश्चन है ये शॉर्ट क्वेश्चन है, बाकी ये जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन है। तो मोटा मोटी देखा जाए तो चार प्लस दो छः शॉर्ट क्वेश्चन है और दो आपको, सॉरी तीन आपको लॉन्ग क्वेश्चन दिया गया है। कुल मिला के नौ क्वेश्चन शॉर्ट एंड लॉन्ग है। तो मेरा प्रयास यही होगा कि जो भी टॉपिक किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी अगर टॉपिक होगा उस टॉपिक से कम से कम आठ से लेके दस के बीच में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर दिया जाए, चाहे वो शॉर्ट क्वेश्चन हो या लॉन्ग क्वेश्चन हो। अगर इस तरीके से अगर कर लिया जाएगा तो किसी भी टॉपिक से कोई भी नया क्वेश्चन बीपीएससी बना के पूछेगा ना, आपका वहाँ छूटेगा नहीं। और जो भी क्वेश्चन दिया गया उसमें इस बात का ध्यान रखा गया है कि प्रीवियस ईयर जो बीपीएससी क्वेश्चन पूछा है उसको भी इसमें शामिल किया जाए और कुछ नए क्वेश्चन भी आप लोगों को बना के दिया जाए। तो तैयारी का एक अच्छा तरीका यही है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी लिख लीजिए, साथ ही साथ नए उस टॉपिक में जो कुछ क्वेश्चन बनता है उसको भी प्रैक्टिस कर लीजिए। इसी तरह से हर एक टॉपिक हर एक सब्जेक्ट में कराया जाएगा ताकि आपका एक अच्छा तैयारी मेंस में हो जाए। और मैं फिर बोलना चाहता हूँ 10 फरवरी से लेके ये जो आपका 22 मई तक का जो शेड्यूल है इसमें पूरा का पूरा history, polity, geography, economics, science tech, DI सबका अच्छे से हो जाएगा, बाकी ऐसे भी हो जाएगा। तो उसके बाद फिर जब पीटी के बाद हम लोग आएंगे 30 सितंबर के बाद, फिर वहाँ 2-3 महीने तक हम मेंस का प्रैक्टिस करेंगे। तो इस तरह से कई बार टॉपिक भी पढ़ेंगे, कई क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे, तो ये तैयारी आपका ठीक ठाक मेंस का हो जाएगा। इसमें बस आपको यही करना है कि वीडियो देख लेना है, नोट्स पढ़ लेना है, जो क्वेश्चन दिया जाएगा और उस क्वेश्चन को कैसे लिखना है वो हर एक का वीडियो प्रोवाइड आपको किया जाएगा। उस वीडियो को देख के उस आंसर, सारे क्वेश्चन का आंसर लिख के पीडीएफ बना के ग्रुप में सबमिट करना है। रिव्यू हो जाएगा और रिव्यू होने का मतलब है उसमें जो गलती से बता दिया जाएगा, बस आपका मेंस का तैयारी हो जाएगा, ठीक ना। तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं कि आखिर कैसे आंसर को लिखा जाए। मेंस में सबसे बड़ा दिक्कत ये होता है कि नॉलेज सबके पास होता है, फैक्ट सबके पास होता है, लेकिन मेंस के कॉपी में आंसर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाए, कैसे इंट्रोडक्शन पार्ट, कैसे बॉडी पार्ट, कैसे निष्कर्ष लिखा जाए, ये बहुत लोगों को नहीं आता। मेरा प्रयास बस यही रहेगा, आपको कैसे आंसर लिखना है वो सिखा दिया जाए, बाकी लिखना तो आपको ही है, आप लिखेंगे तो आपको ही फ़ायदा होगा। आइए पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे जो है कि सन संतावन का विद्रोह उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध के दौरान अपनाई गई ब्रिटिश जो औपनिवेशिक नीति के प्रति भारत की एक प्रतिक्रिया है, भारतीय लोगों का एक रिएक्शन है। अपनी तमाम सीमाओं के बावजूद औपनिवेशिक सत्ता के प्रति भारतीय प्रतिरोध की परंपरा में यह एक महत्वपूर्ण प्रस्थान बिंदु भी है, टर्निंग पॉइंट भी है। इसका आपको समीक्षा करना है। मतलब कि revolt of 1857 was Indian reaction to the colonial policies, जिसको अडॉप्ट किया गया था अठारह सत्तावन के पहले। कई पॉलिसी था, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सोशल, धार्मिक, उसको तत्कालिक कारण, कारण भी था। इसी पॉलिसी से हमारे देश के तमाम वर्ग कहीं ना कहीं प्रभावित हुए और उसी के खिलाफ ये विद्रोह आपको देखने को मिलता है। इस विद्रोह में कई लिमिटेशन भी था, कुछ सीमाएं भी था, नो डाउट है, लेकिन ये जो है हमारे भारतीयों के द्वारा किए गए विरोध या सीरीज या श्रृंखला में एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है, ठीक ना। तो वही आपको यहाँ पे लिखना, उसका रिव्यू करना है। तो आप किसी भी क्वेश्चन को क्या करें, चाहे एग्जाम हॉल में लिखें या डेली आंसर राइटिंग करें या कहीं टेस्ट भी दें, तो कम से कम क्वेश्चन को दो बार पढ़ें। क्वेश्चन को दो बार पढ़ने के बाद उस क्वेश्चन के की टर्म को आइडेंटिफाई करें। कई मैं कॉपी जब चेक करता हूँ, देखता हूँ कि क्वेश्चन में पूछा कुछ और जा रहा है, लिखा कुछ और जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है, आपको नंबर तो नहीं मिलना है। तो की टर्म की जहाँ तक बात आती है इस क्वेश्चन का क्या क्या की टर्म है, यहाँ आंसर देखिए फर्स्ट में की टर्म या महत्वपूर्ण बिंदु उस जो क्वेश्चन के हैं उसको आप अगर आइडेंटिफाई करेंगे तो पहला तो है बिफोर 1857 या इस अठारह सत्तावन की क्रांति का ही मैं बात कर रहा है। दूसरा सबसे बड़ा बात है कि ब्रिटिश पॉलिसी मतलब औपनिवेशिक नीतियाँ, कौन सा नीतियाँ, आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, प्रशासनिक, कल्चर, रिलीजियस और तत्कालिक भी कुछ ना कुछ इसकी पॉलिसी रही थी, उसी के खिलाफ हुआ विद्रोह हुआ। तो आपको सारा पॉलिसी का ना शॉर्ट में डिस्कस करना है। मतलब देखिए पॉइंट वाइज, जैसे मान अगर आप आर्थिक कारण लिखते हैं ऐसे करके, एक कारण, दो कारण, तीन कारण, चार, बहुत बड़ा पैराग्राफ नहीं बनाना है, कोशिश करना है कि हर एक पॉइंट में बीस तीस वर्ड हो जाए, ठीक ना। फिर सारे जितने भी पॉलिसी था, जो खतरनाक पॉलिसी, शोषणकारी पॉलिसी ब्रिटिश की थी, उसको आप चर्चा कर लेंगे। चर्चा करने के बाद जो है ना, तब फिर आप इसका बता देंगे कि मेरठ फिर शुरू हुआ, लेकिन जल्द ही इस विद्रोह को दबा दिया गया। जिस ऑब्जेक्टिव, जिस एम, जिस उद्देश्य से इस विद्रोह को शुरू किया गया था, क्रांति को शुरू किया गया था, बट वो पूरा नहीं हो पाया और जल्द ही इस विद्रोह को क्या कर दिया गया, दबा दिया गया। तब इसका जो अगला की टर्म क्या है आपका, लिमिटेशन, सीमाएँ। कम से कम पाँच छः लिमिटेशन कि भाई संगठन का अभाव था, एक साथ विद्रोह शुरू नहीं हुआ, अच्छे हथियार नहीं थे, एकता की भावना नहीं थी, ये इसकी कुछ आप कमियाँ दिखा देंगे। लेकिन इन तमाम कमियाँ के बाद, इन तमाम लिमिटेशन के बावजूद यह एक इम्पोर्टेंट पड़ाव है, ठीक ना, एक टर्निंग पॉइंट है। कैसे? क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें ब्रिटिश को अपनी पॉलिसी चेंज करनी पड़ी थी, नए एक्ट लाना पड़ा था, भारतीयों के प्रति नरमी बरती गई थी और ना केवल इसका शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट पड़ा बल्कि लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट में आप जाएंगे, जब हमारे देश का स्वतंत्रता संघर्ष चल रहा है, जितने भी क्रांतिकारी हैं, चाहे गदर मूवमेंट हो या और भी जितने अभिनव भारत, ये सब जितने भी क्रांतिकारी संगठन थे, बी आर जो सावरकर ये लोग जो हैं, ये लोग कहीं ना कहीं इस क्रांति से जो है ना प्रेरणा ले रहे हैं। तो क्या इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट नहीं है? और आज भी देखेंगे तो 1857 क्रांति को हीरो की तरह पेश सरकार कर रही है। इसका इम्पोर्टेंस ना केवल शॉर्ट टर्म में पड़ा बल्कि लॉन्ग टर्म भी हमारे भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष पे पड़ा। यही बात आपको इसमें लिखना है। तो फिर से एक बार सुन लीजिए, इस क्वेश्चन का जो मेन जो की टर्म देखा जाए, मेनली तीन की टर्म आपको दिखाई पड़ेगा। एक तो आपको ब्रिटिश पॉलिसी मतलब कि औपनिवेशिक पॉलिसियां की चर्चा करनी है, दूसरा इसकी कुछ सीमाएं लिखना है इस विद्रोह का, लेकिन फिर भी इसका एक बड़ा इम्पोर्टेंट, एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है हमारे देश की आज़ादी में, ठीक ना। तो ऐसे करके अगर आप की टर्म जैसे आइडेंटिफाई कर लेंगे ना, बाकी तो आपके पास जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, उसके आधार पे आंसर को क्या कर लेंगे, लिख लेंगे। अब यहाँ बात आती है कि शॉर्ट सॉरी लॉन्ग जो क्वेश्चन जो बीपीएससी पूछ रहा है उसको कितने वर्ड में लिखा जाए। ध्यान से सुन लीजिए, देखिए बीपीएससी 68 फिर नया पैटर्न जो लाया है मेंस और ऐसे जो में, तो उसमें बीपीएससी क्या करता है कि लॉन्ग आंसर लिखने के लिए जीएस में पाँच पेज देता है, एक पेज, दो पेज, आगे पीछे बोल रहा हूँ, दो पेज, तीन पेज, चार पेज और पाँच पेज, इतना पेज आपको लिखने मिलेगा, ठीक ना। अब आपको लॉन्ग आंसर इतने ही पेज में लिखना है, एक्स्ट्रा पेज नहीं मिलता है। अब यूपीएससी की तरह क्वेश्चन का पेपर देना मिलना शुरू हो गया। पहले क्या होता था, क्वेश्चन मिलता था और अलग एक बुकलेट, आंसर बुकलेट, उसमें लिखना नहीं। अब क्वेश्चन भी यही ऊपर में आपको लिखा होगा, इसी बुकलेट में लिखा। बीपीएससी का अब ऐसा पैटर्न हो गया, ये भी आप जान लीजिए। आपको पाँच पेज लॉन्ग के लिए लिखना। अब पाँच पेज में आप कितना लिख पाइएगा, ठीक है ना, आप देख लीजिए। एक और ध्यान दीजिए, देखिए आपको टाइम तो मिलता है तीन घंटा ही ना, टाइम आपको तीन घंटा ही, और तीन घंटे में कितना क्वेश्चन लिखना है, आठ क्वेश्चन लिखना। उसमें भी क्या, हिस्ट्री सेक्शन का पहला क्वेश्चन, इसमें पाँच शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखिएगा। फिर चौथा क्वेश्चन जो करंट अफेयर्स रहेगा, वहाँ भी पाँच शॉर्ट क्वेश्चन लिखना पड़ेगा, फिर आपको डी आई बनाना पड़ेगा। मतलब अगर देखा जाए आठ क्वेश्चन आपको सब मिला जुला लिखना है।
आठ क्वेश्चन में जो है, अगर आठ क्वेश्चन आपको लिखना है, तीन घंटा टाइम है, तो साठ से गुना कीजिए, इसका मतलब आपको 180 मिनट मिलता है। अगर 180 को आठ से विभाजित डिवाइड कीजिएगा, वही 21-22 मिनट के पास आपके पास टाइम एक आंसर को लिखने के लिए मिलता है। तो कोई भी, मैं ये मान के चलता हूँ, एक मिनट में सोच समझ के वो 20 से लेके 25 शब्द लिख सकता है मैक्सिमम। ये मेरा एक्सपीरियंस कहता है। बाकी कोई तीस वर्ड तो मेरे ख्याल से अभी तक कोई नहीं लिखा है। हाँ लिख सकता है, लेकिन हाँ बिना सोचे लिखने में क्या दिक्कत है, लेकिन सोच समझ के मेंस में लिखेंगे ना आप, तो बीस से लेके पच्चीस वर्ड आप पर मिनट लिखेंगे। और एक आप कोई क्वेश्चन लॉन्ग है तो उसको पढ़ेंगे भी तो एग्जाम में, क्या सिर्फ लिखना ही नहीं, पढ़ने में समझने में क्वेश्चन को तो एक मिनट मोटा मोटी लग जाएगा। तो मैं मान लेता हूँ कि बीस मिनट आपको एग्जैक्ट एक लॉन्ग क्वेश्चन को लिखने का टाइम आपको दिया गया है। तो अगर आप बीस वर्ड पर मिनट लिखते हैं तो बीस से गुना कीजिए, चार सौ वर्ड लिख पाएंगे। अगर पच्चीस वर्ड लिखते हैं तो मैक्सिमम आप पाँच सौ वर्ड लिख पाएंगे। तो चार सौ से लेकर पाँच सौ वर्ड के रेंज में आप लिखेंगे ना, तो लगभग आपका लॉन्ग आंसर इसी रेंज में होना चाहिए। चार सौ, चार सौ बीस, चार सौ के आसपास अगर आप लिख देंगे ना इन पाँच पेज में, वो सफिशियंट है। तो फिर सुन लीजिए, कई लोग पूछेंगे कितना वर्ड में लिखा जाए, कितने पेज में लिखा जाए। मैं फिर बोल देता हूँ, लॉन्ग क्वेश्चन लिखने के लिए आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच पेज मिलता है। इसी पाँच पेज में आपको आंसर ख़त्म करना है। अब आप टाइम भी तो देखेंगे, अगर आप मान लीजिए कि एक ही क्वेश्चन में आधा घंटा समय दे दिए, बाकी दूसरा क्वेश्चन तो छूटना तय है। तो मेरा एक सिंपल सा ये सलाह रहता है, आप चार पेज तक आराम से जाएं मोटा मोटी, और कोशिश करें कि चार सौ के आसपास शब्द आ जाए। और मैंने देखिए, शब्द और पेज से सबसे अच्छी बात यह है कि जो क्वेश्चन में पूछा गया ना, उस सारे चीज़ को आप डिफाइन कर दीजिए, उसको लिख दीजिए, वही एक अच्छा आंसर होता है, ठीक ना। और जहाँ तक शॉर्ट की बात है, आपको दो पेज मिलेगा, एक पेज और दो पेज मिलेगा, ठीक। और वैसे भी अगर आप एक क्वेश्चन में आपको बीस मिनट मोटा मोटी मिल रहा है, तो पाँच क्वेश्चन लिखना है शॉर्ट में जी, तो एक क्वेश्चन आपको चार मिनट मिल रहा है शॉर्ट लिखने के लिए, और एक मिनट आप बीस लिखेंगे तो अस्सी से लेकर सौ वर्ड लिखेंगे, या एक सौ बीस लिखेंगे, एक सौ पचास लिखेंगे। तो यहाँ भी आप कोशिश करेंगे कि सौ या एक सौ बीस, एक सौ तीस वर्ड में शॉर्ट आंसर लिख के आपको ख़त्म करना है। तो कितना वर्ड लिखना है, कितना पेज यूज करना है, ये मैं आपको बता दिया। तो अब यहाँ पे इस वही मैं लिख लिया हूँ, भूमिका में जब लॉन्ग क्वेश्चन आप लिखेंगे, आप बात है भूमिका की, भूमिका में कोशिश करें कि चालीस पचास वर्ड लिखें, जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग भूमिका आप तैयार करें, ठीक ना। बाकी बॉडी पार्ट में तीन सौ से लेके साढ़े तीन सौ शब्द तक, ये देखिए लगभग है मोटा मोटी, एग्जैक्ट मैं नहीं बता रहा हूँ। बाकी निष्कर्ष में पचास वर्ड आप लिखें, ठीक ना। अब इस क्वेश्चन को आप वही कीजिएगा सबसे पहले भूमिका वाले पार्ट में कि हाँ एटीन फिफ्टी सेवन क्रांति जो है ना, ब्रिटिश सरकार ने जो भी पॉलिसी पिछले दो लगभग सौ वर्ष में, चूँकि एटीन फिफ्टी वन सॉरी सत्रह सत्तावन का जो प्लासी विजय के बाद ब्रिटिश ने जिस तरह से हमारे देश में पॉलिसी अपना रही है उसी के खिलाफ तो ये हो रहा है। तो आप सिंपल जिक्र करें कि एट सेवनटीन फिफ्टी सेवन से लेकर एटीन फिफ्टी मतलब इस सौ वर्षों के दौरान ब्रिटिश सरकार की वो तमाम जो पॉलिसी या जो आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक नीति है उसी के खिलाफ ये एक हमारे भारतीयों के द्वारा एक प्रतिक्रिया रिएक्शन है, ठीक ना। अब इसे भूमिका में आप मोटा मोटी लिख दें, मतलब कि चालीस पचास वर्ड यूज कर लें। इंट्रोडक्शन आप इसी के इर्द गिर्द घूमता हुआ लिखना। बाकी आपको जो मॉडल आंसर दिया गया है उसमें भी तो तीन चार आपको जो है ना, जो आपको नोट्स दिया गया देख लीजिए, उस नोट्स में आपको चार या पाँच आपको जो है ना लिखा गया है कैसे उसको भूमिका लिखना है। तो उस नोट्स को पढ़ के भी आप वहाँ से भूमिका को कुछ कुछ ले लेंगे, नहीं तो अपने से भी लिखने का क्या करेंगे कुछ, मतलब इसी के आसपास का भूमिका लिखना है। बाकी इंट्रोडक्शन चालीस पचास वर्ड में लिखने के बाद अब आप आएंगे क्या कि वो तमाम ब्रिटिश पॉलिसी का जिक्र करेंगे। तो एक फ्लो चार्ट बना देंगे, क्या कर देंगे चार्ट। देखिए फ्लो चार्ट का मतलब या तो ऐसे करके वाला बना सकते हैं या तो ऐसे करके जो यहाँ पर लिखा गया। तो अपने आंसर में कुछ फ्लो चार्ट का यूज करना, कुछ मैप का यूज करना, कुछ डायग्राम का यूज करना, वो आपके एक दो मार्क्स को पक्का बढ़ाता है और आपका रिप्रेजेंटेशन अच्छा करता है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो तब फिर आप उसको लिख दीजिएगा। तब उसके बाद जैसे कि मान लीजिए पहला ही है आर्थिक नीति है, आर्थिक नीति में जो चीज़ हुआ एक पॉइंट दो पॉइंट तीन पॉइंट लिख के ख़त्म। फिर ऐसे करके राजनीतिक में जो एक दो तीन बात हुआ है तो आप ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, तो इसके अंदर का चीज़ मैं बता रहा हूँ, बस आपको सब में कोशिश करना है कि दो तीन पॉइंट लिखना है। इतना लिखना है कि आपका मोटा मोटी जो है ना डेढ़ सौ वर्ड के आसपास इसमें चला जाए। डेढ़ सौ वर्ड मोटा मोटी आप कोशिश करेंगे इस, इस वाले टर्म, इस वाले की टर्म में आपका निपट जाए। बाकी अब आएगा क्या आपका लिमिटेशन। देखिए एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, मेंस के आंसर में इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि पहले जो आप जो पैराग्राफ या जो भी लिख रहे हैं उसका दूसरे से लिंकेज होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कि आपने अंतिम में क्या लिखा, उसका तत्कालिक कारण लिखा कि भाई ये, ये घटना हुआ। अब लिखा कि इस तत्कालिक घटना से जल्द ही ये विद्रोह क्या हो गया, शुरू हो गया, मेरठ से शुरू हो गया, और ये विद्रोह लगभग मेरठ, दिल्ली, कानपुर ऐसे होते होते आरा, बिहार तक पूरे नॉर्थ इंडिया और लगभग मोटा मोटी मध्य भारत में भी फैल गया, इतना लिख दें। लेकिन जल्द ही इस विद्रोह को दबा दिया गया और इस विद्रोह की असफलता के या इसकी सीमाएं निम्नलिखित है। तो लिंकेज कीजिएगा इस चीज़ का, इससे लिंकेज कीजिएगा। तो आप इसका तीन चार जो भी कमियां हैं इसका दिखा दीजिएगा। आप पढ़ें कि एकता का अभाव था, संगठन नहीं बन पाया बेहतर ढंग से, पूरे देश के लोग इसमें इकट्ठा नहीं हुए, कई जमींदार, कई जो राजवाड़े लोग इसमें शामिल हुए, कुछ कमियां हैं पॉइंट वाइज, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, लगभग आप इसमें अस्सी वर्ड इसमें मोटा मोटी यूज कर लीजिएगा, ठीक ना। अब लिखिएगा कि भले ही इस रिवोल्ट का उपरोक्त कुछ कमियां दिखाई पड़ता है, दिखाई पड़ता है, बट अगर हम इसके इम्पोर्टेंस या टर्निंग पॉइंट प्रस्थान बिंदु के रूप में देखें तो ये निम्नलिखित रूप में हमको दिखाई पड़ता है। तो आप क्या लिखेंगे, इसका इम्पोर्टेंस तो ये था ना कि भाई इस क्रा-, इस क्रांति के बाद क्या हो रहा है, ब्रिटिश को अपनी पॉलिसी चेंज करनी पड़ रही है, भारतीयों के सामाजिक और धार्मिक जीवन में वो, वो हस्तक्षेप की नीति अपना रहा है। अब यहाँ पे जो है ना कंपनी का शासन खत्म कर दिया गया है, ठीक ना, और ब्रिटिश क्राउन का शासन आ गया है। तो क्या है ये परिवर्तन, इसका मतलब विरोध हुआ तभी परिवर्तन हुआ। अगर ये क्रांति नहीं होती तो क्या वो परिवर्तन करते? नहीं करते, तुरंत नहीं, आगे जाके करते लेकिन तुरंत नहीं करते, समझ ना। और इसका फिर लॉन्ग टर्म में दिखाइए कि इस रिवोल्ट से हमारे जो जितने भी क्रांतिकारी जो मूवमेंट आगे जाके होता है उससे भी प्रेरणा लेते हैं, ठीक ना। तो आप उसमें कुछ क्रांतिकारी का नाम जिक्र कर दीजिए। तो अंतिम में वही कि इस प्रकार से चु-, दे, मतलब कि तमाम पक्षों को देखने के बाद यही प्रतीत होता है, यही लगता है कि यह रिवोल्ट हमारे देश के स्वतंत्रता संघर्ष का एक क्या है, प्रथम जो नहीं तो होता है स्टार्टिंग, मतलब बीज यहाँ पे पड़ गया और जो आगे जाके गांधीयन एरा में वो वृक्ष में हमको फल दिया और अंततः उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडिया क्या हो पाया, आज़ाद हो पाया। तो ऐसे करके कुछ अच्छे शब्दों का, मैं ये नहीं बोला बहुत ही कठिन वर्ड का आप यूज करें, बहुत ही जो एनसीईआरटी का जो वर्ड होता है आप वही अपने आंसर में यूज करें कि जो मेरा नोट्स दिया गया है उसी का वैसे शब्दों का प्रयोग करें, आपका आंसर ठीक ठाक हो जाएगा, ठीक ना। ऐसे करके लिखना है। जितना चीज़ मैं यहाँ डिस्कस किया हूँ कोशिश करें अपने आंसर में उतना ही चीज़ लिखने का। हाँ, अगर आप इससे और बेहतर कर पाते हैं तो नो डाउट है आपका welcome है, लेकिन आप ये नहीं कि इस बात को बहुत बड़ा करके लिख दिए और इसको छोड़ दिए, नहीं, ऐसे में आपको मार्क्स क्या मिलेगा, जीरो, जीरो मतलब मार्क्स कट जाएगा। जब तक आप इस तीनों की टर्म को अच्छे डिफाइन नहीं करेंगे, आप ये मान लीजिए कि आपका मार्क्स काटना कटना तय है। तो कई कॉपी देखता हूँ कि नहीं इसको अच्छे से लिखेंगे, इसको भी लिखेंगे, इसको गायब कर दें, नहीं ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ये तो हो गया पहला क्वेश्चन, आपको ऐसे लिखना है। दूसरा, हाँ, अगर इसमें आपको कुछ वैल्यू एडिशन करना है अपने मार्क्स में तो आप फ्लो चार्ट का यूज करें, बता दिया अपने, हाँ मैप भी बना सकते हैं। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, पहले लोग क्या करते थे, एग्जैक्ट मैप नहीं बनाते थे। 68 मेंस का जो कॉपी अगर आप देखेंगे जो चेक करके आया हुआ है, सॉरी 67 का, उसमें जिसने एग्जैक्ट मैप नहीं बनाया है, चाहे बिहार का हो या वर्ल्ड का या जो भी है, उसको वहाँ क्रॉस कर दिया है बीपीएससी की जो कॉपी चेक की। इसलिए आपको बिहार का, भारत का एग्जैक्ट मैप बनाने का अगले 10 दिन तक लगातार प्रैक्टिस कर लेना है। एग्जैक्ट मैप बनाना मैं पहले बोल दिया, ठीक, नहीं तो मैं भी यहाँ क्रॉस कर दूंगा, कॉपी चेक करूँ गलत, गलत कर दूंगा, ठीक। अब दूसरा जो क्वेश्चन यहाँ अगर आप पढ़ेंगे, ये भी क्वेश्चन बीपीएससी एक बार पूछ चुका है कि अठारह सत्तावन की क्रांति में वीर कुंवर सिंह का रोल या भूमिका का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। और बीपीएससी अभी लगभग हर एक क्वेश्चन में ये टर्म जोड़ता है पक्का, क्रिटिकली एनालिसिस कीजिए। तो मतलब कि आप जब किसी भी टॉपिक को पढ़ें ना, कम से कम पाँच छः जो पॉइंट निगेटिव पॉइंट भी जो है ना आप उसको कर लें, क्योंकि एग्जाम हॉल में आपको काफ़ी बेनिफिट देगा। तो ये एक क्वेश्चन भले ही आपको आसान दिखाई पड़ता होगा, लेकिन इसी में किसी को हो सकता है तेईस नंबर मिल जाए, किसी को इसमें फिफ्टी मार्क्स भी मिल सकता है, किसी को सेवनटीन भी मिल सकता है। अब कैसे ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री मार्क्स इसको में लाया जाए उसको मैं बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए क्वेश्चन बस आसान की टर्म क्या है, संतावन की क्रांति है, वीर कुंवर सिंह है, उनकी भूमिका है, उनका निगेटिव पॉइंट लिखना है, इतना ही है ना। आप मन में बैठाइए कि इसमें हमको 400 के आसपास वर्ड लिखना है, 50 जगह भूमिका में, 50 जगह निष्कर्ष में, बॉडी पार्ट में बचेगा 300 वर्ड बचेगा। 300 वर्ड में लगभग आप क्या करें, लगभग मोटा मोटी 220 230 तक इनके भूमिका पर जाएं, इनके पॉजिटिवनेस पर जाएं, और लगभग वही 50-60 वर्ड में इनका कुछ आपको आलोचना भी करना पड़ेगा, मतलब 50 60 70 वर्ड जो भी, क्योंकि जब तक इसका कुछ आप निगेटिव पॉइंट नहीं लिखें आपका, या इन्हीं का पूरा 100% इनका आलोचना ही कर दे, ऐसा बिल्कुल नहीं। उनकी भूमिका आप दिखाइए पहले, क्या उन्होंने किया है, तब उनमें जो कुछ कमियां आपको दिखाई पड़ता है 5-6 पॉइंट में लिख के आंसर खत्म कर दीजिए, ठीक है। अब आइए यहाँ पे क्या क्या आप करेंगे, ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक ना। देखिए आंसर था वही की टर्म में यहाँ देखिए मैं बार बोलता हूँ किसी भी क्वेश्चन का की टर्म बता दिया, की टर्म क्या क्या है, तो अब भूमिका वही ऐसे करेंगे। तो अब इसमें देखिए लिखना क्या है, आप मोटा मोटी एक इंट्रोडक्शन पार्ट में यही बनावे कि 1857 का जो क्रांति जो मेरठ से शुरू हुआ ये जल्द ही बिहार पहुंच गया। क्या हो गया, लगभग आपको पता है कि देवघर और पटना और 25 जुलाई तक आपका दानापुर के रेजिमेंट तक ये पहुंच गया था, जल्द ही बिहार पहुंच गया। यहाँ पे सैनिकों और भी कई वर्गों की भूमिका हमको दिखाई पड़ती, लेकिन इसमें सबसे बड़ा रोल अगर किसी ने लीड किया तो वो हमारे आरा के जमींदार वीर कुंवर सिंह है, जिन्होंने कि ना केवल बिहार में बल्कि बिहार से बाहर भी मूवमेंट या इस क्रांति को आगे ले जाने का काम किया। ऐसा एक इंट्रोडक्शन आप मोटा मोटी बना लें, ठीक ना। अब यहाँ पे अब अगर इनका भूमिका, अब देखिए भूमिका में क्या करें, मोटा मोटी पहला काम क्या करें, 25 जुलाई से जैसे ये दानापुर के दानापुर रेजिमेंट से मिलते हैं तब से लेके अपने मृत्यु तक 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन तक इनका जो मेन मेन जो युद्ध है, जो गतिविधि है वो लिखते हैं। जैसे मान लीजिए कि आरा में जैसे 25 जुलाई को जो दानापुर के रेजिमेंट का नेतृत्व प्रदान किया, इकट्ठा किया, फिर ये क्या कहते हैं जगदीशपुर आरा, आरा में ये अपना एक समांतर सरकार गठन करते हैं। फिर आप यहाँ लिखें कि आगे जाके सासाराम होते हुए फिर ये लखनऊ कानपुर जाते हैं, वहाँ फिर नाना साहिब से मिलते हैं, फिर आजमगढ़ आते हैं। तो जो इनका जो मेन जो 25 जुलाई से लेकर 26 अप्रैल तक जो कुछ कुछ गतिविधियाँ हैं आपके नोट्स में दिया गया है, उसको लगभग ना 50-60 वर्ड उनकी गतिविधि को लिखना है। इतना लिखने के बाद आप लिखें इन चीज़ों के, इनको देखने के बाद अब इनका लिखा कि अगर हम इनके गतिविधियों को गौर से देखें तो हमको निम्नलिखित तरह से रोल इनका दिखाई पड़ता है। क्या उनके इतना यहाँ तक कि उनके मेन गतिविधि को लिख दें, कहाँ कहाँ वो क्या कर रहे हैं, मोटा मोटी पाँच छः लाइन में मतलब पॉइंट एक पॉइंट दो पॉइंट तीन पॉइंट चार पॉइंट लिख दिए। अब लिखा है उपरोक्त जो भी इनकी गतिविधियां हैं, अगर उनमें इनकी उसकी भूमिका को अगर हम अगर हमको निर्धारित करने की बात आए तो हमको निम्न रूप में पता चलता है। पहला, ये कहीं ना कहीं एक ऑर्गेनाइजर है, मतलब कि ये संगठनकर्ता के तौर पे भूमिका निभा रहे हैं, लोग इकट्ठा कर रहे हैं, सैनिकों को इकट्ठा कर रहे हैं, यहाँ आम लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, एक संगठनकर्ता है। जैसे गांधी जी क्या थे, गांधी भी संगठनकर्ता हो रहे हैं, वो लिखे। दूसरा क्या, लीडरशिप कर रहे हैं, जहाँ भी युद्ध हो रहा है, लगभग पंद्रह लड़ाई किए हैं, पंद्रह लड़ाई में सब जगह नेतृत्व करता रहे हैं, ठीक है ना, ये आप जिक्र करें। दूसरा सबसे बड़ी बात ये क्या कर रहे हैं, ये हिंदू मुस्लिम यूनिटी पर फोकस कर रहे हैं, ठीक है, ये भी जिक्र है। और नेशनल लेवल पर मूवमेंट को ले जाने का प्रयास तो यही कर रहे हैं ना। बिहार से कहाँ आ गए, यूपी आ गए। इनका क्या प्रयास है कि और भी लोगों से मिला जाए। अगर ऐसे तीन चार नेता और अगर इस विद्रोह में हो जाते ना तो इसका मैंने परिणाम कुछ और होता, ठीक ना। फिर ये रिसोर्स को जमा कर रहे हैं, गोला बारूद हथियार इकट्ठा सब कर रहे हैं, टीला बना रहे हैं, अच्छे हथियार को रख रहे हैं, रिसोर्स को इकट्ठा कर रहे हैं और पैरेलल गवर्नमेंट की स्थापना कर रहे हैं। लोगों में अपनेपन का भावना जगे कि नहीं हम भी सरकार चला सकते हैं। ऐसी देखिए आज़ादी की लड़ाई में चाहे गांधी जी हो, सुभाष चंद्र बोस हो, भगत सिंह, इनका क्या रोल है? इनका रोल यही है कि हमारे देश के लोगों में ये भावना पैदा कर दिया, आज़ादी का भूख पैदा कर दिया और डरना नहीं वो मन में पैदा कर दिया, ये यही इनका भी रोल है। तो ऐसे करके आप इसको पाँच छः पॉइंट में ये भी भूमिका आप ऐसे करके लिखेंगे। तब अंत में कि इन तमाम अच्छे भूमिका के बावजूद कुछ कमियां इनमें हमको दिखाई पड़ती, तब वही कि एक साथ बिहार में विद्रोह शुरू नहीं हो पाए, ठीक ना। और, और भी इनके बाद और किसी लोगों, अमर सिंह इनके भाई थे, लेकिन वो भी विद्रोह को लंबे समय तक क्या कर पाए, नहीं चला पाए, ठीक ना। तो तीन चार जो है, और कभी-कभी ये क्या अचानक से कूद पड़े मूवमेंट पे, और कुछ अच्छे से अगर प्लानिंग करते, अपना अगर दूरदशा दिखाते और भी बेहतर परिणाम इसमें हो सकता था। तीन चार निगेटिव बात ज़्यादा नहीं लिखना है। तब एक पॉजिटिव वे में रहते हुए कि कुछ भले ही कमियां हैं, भले विद्रोह और सब, लेकिन इस क्रांति में इनका जो रोल बाकी जो जितने भी आंदोलनकारी हमारे देश में थे उनके समकक्ष, उनसे कहीं बेहतर हमको दिखाई पड़ता। और एक अस्सी साल का जो ये वृद्ध व्यक्ति भी इस तरह से विद्रोह किए, ये आज भी हमारे लिए सीख का बात है, एक प्रेरणा का बात है। इसलिए देखिएगा पिछले साल 2022 या 23 में अमित शाह जी गए थे, कहाँ गृह मंत्री, वहाँ पे झंडा भी फहराए थे, मतलब आज़ादी की लड़ाई में इनका क्या योगदान था। ऐसे करके अभी भी हम उससे कहीं ना कहीं प्रेरणा ले रहे हैं, सरकार उनके चीज़ों को बढ़ावा दे रही है। तो ऐसे कुछ देखिए, हर एक एक दो अगर आंसर में अगर कुछ करंट से जुड़ेगा तो थोड़ा आंसर और अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप इसमें क्या लिखना है, कितना लिखना है, समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब जो इसमें दूसरा क्वेश्चन जो वो तीसरा जो क्वेश्चन है वो आपका शॉर्ट है, तो अच्छा वीडियो लंबा होगा लेकिन ध्यान से देख लीजिए। स्टार्टिंग का तीन चार वीडियो मेरा कैसे आंसर को लिखना है उसको एक बार, दो बार, तीन बार देख लीजिए, कोई भी आंसर आप एग्जाम हॉल में बहुत ही अच्छे से लिख पाएंगे, इतना मैं दावे के साथ कर सकता हूँ। आइए तीसरा क्वेश्चन है, पढ़िए इसको, ये मैं शॉर्ट दिया हूँ। अब देखिए कई लोग ये कहते हैं कि बीपीएससी अभी जो शॉर्ट क्वेश्चन लॉन्ग टाइप का दे रहा है, नहीं, लॉन्ग क्वेश्चन को भी 80 शब्द में लिखा जा सकता है, 50 वर्ड में भी लिखा जा सकता है। ये आगे और भी आप हमसे सीखेंगे, लेकिन अभी तत्काल देखिए इसमें क्वेश्चन ये है कि बिहार का विशेष रेफरेंस लेते हुए संतावन की क्रांति के इम्पोर्टेंस का भी आलोचना कीजिए, उसके महत्व का भी आलोचना करना है, मतलब इंपॉर्टेंस भी लिखिए लेकिन बिहार का रेफरेंस देते हुए। अब ये चूँकि आपको शॉर्ट वही सौ, एक सौ बीस, एक सौ पचास वर्ड जाए मतलब सौ के आसपास लिखेंगे, क्योंकि चार मिनट का टाइम मिलता है आपको। इसमें क्या क्या आप लिखेंगे, देखिए सिंपल है कि बिहार का रेफरेंस दीजिए, सिंपल लिखिए कि संतावन, देखिए एक लाइन में स्टार्टिंग बस चेंज कीजिए कि 1857 की क्रांति मेरठ से शुरू हुई, बिहार पहुंची, ठीक ना। यहाँ इसके महत्व को हम निम्न रूप में देखते हैं, क्योंकि डायरेक्ट आपको शॉर्ट है ना, अधिक आप भूमिका भी नहीं बना सकते। शॉर्ट आंसर में एक या दो लाइन में आप इंट्रोडक्शन लिखिए और एक या दो लाइन में आप निष्कर्ष खत्म। हम बॉडी पार्ट में साठ सत्तर वर्ड लिखिए। अब इनके बिहार में अगर इसके महत्व की हम चर्चा करते हैं तो देखिए आप सिंपल ऐसा करके कुछ कर सकते हैं। हालांकि इसका आपको मॉडल रेफरेंस मैं दूंगा, उसको देख लीजिएगा एक बार, ठीक ना। यहाँ देखिए ऐसे करके स्टार्टिंग में एक दो आप इंट्रोडक्शन में एक दो लाइन लिख लीजिएगा। इंपॉर्टेंस या महत्व में लिखिए कि लगभग बिहार में सभी वर्गों में इसकी क्या रही, भागीदारी रही। ये आपका आरा, दानापुर, पटना, कुछ मुजफ्फरपुर इलाके में भी ये फैला, तो सभी वर्गों की भागीदारी है। मोटा मोटी बिहार के कई जिलों में भी फैला। एक तो इसका महत्व ये होगा। दूसरा यहाँ हमको हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखने को मिलता है इस विद्रोह के दौरान, ठीक ना। और इसका इम्पोर्टेंट तो एक ये भी है, इस क्रांति के बाद जो परिणाम हुआ, ब्रिटिश को अपनी पॉलिसी बिहार के प्रति चेंज करनी पड़ी, यहाँ के ज़मींदारों के प्रति क्या करनी पड़ी, चेंज करनी पड़ी। आप ये दिखा दीजिएगा। और लोगों में आज़ादी की भूख जगी, एकता की भावना आई। तो ये आपका ये हो गया बिहार के रेफरेंस को लेते हुए आप कुछ बिहार का जिक्र कर देंगे, जैसे पीर अली का इसमें भाग लेना हो गया, या वहाबी मूवमेंट के लोगों को में लोगों ने भाग लिया। तो कहीं ना कहीं ये जो है ना एक हिंदू मुस्लिम एकता को लेके अपने को दिखाई पड़ता है। हाँ, आप आलोचना लिखिए कि फिर वही कि पूरे बिहार में नहीं फैला, ठीक ना। लोग कहीं ना कहीं अपने, अपने स्थानीय चीज़ों को लेकर लड़ाई कर रहे थे। एक दो पॉइंट निगेटिव, अधिक नहीं लिखना है, ठीक ना। तब लिखा भले भी तो असफल होगा, लेकिन फिर भी बिहार के लोगों या नेशनल लेवल पे जागरूकता फैलाने की बड़ी भूमिका रही। तो ऐसे करके आप अस्सी सौ वर्ड जो भी आपका आता है आप इसको आराम से इसमें लिख सकते हैं। चौथा क्वेश्चन ये आसान सा क्वेश्चन है कि इसमें आम लोगों की क्या भूमिका रही बिहार में अठारह सौ सत्तावन क्रांति में बिहार के कॉमन सिटीजन की क्या भूमिका रही, उसका सिर्फ आपको वर्णन कर देना है। सिंपल एक दो लाइन में इंट्रोडक्शन लिख दीजिएगा, मॉडर्न फॉर्म में भी दिया गया है, ठीक ना। तो सिंपल आप इसमें इसका अगर भूमिका आएंगे आम लोगों में, देखिए वीर कुंवर सिंह तो अकेले तो नहीं लड़ रहे थे, उनके साथ और भी तो लोग लड़ रहे थे। अगर आराम अगर इन्होंने अगर ये सरकार की स्थापना कर रहे हैं, अगर इनके अमर, इनके भाई अमर सिंह या और भी जो किशन सिंह जब लड़ाई लड़ रहे हैं, तो क्या वो अकेले नहीं लड़ रहे हैं, उनके साथ और भी तो वहाँ के लोग लड़े होंगे। तो उन कुंवर सिंह या और भी जितने भी जमींदार हैं उनके साथ वहाँ की आम लोगों की भागीदारी किसान की हो सकती है, हो सक, हो, होगी, मजदूरों की उत रही होगी, वो लिख सकते हैं। वहाबी आंदोलन के जितने भी जो कार्यकर्ता थे, इसके नेता थे, उनका भूमिका यहाँ दिखाई पड़ता है, वो लिख दीजिए। खास करके पीर अली जो एक पुस्तक विक्रेता है उनका जिक्र कर दीजिए। और आदिवासी अर्जुन सिंह के नेतृत्व में कोल जो आदिवासी वो भी यहाँ शामिल हो रहे हैं, कुछ महिलाओं का जिक्र कर दीजिए। तो कहने मतलब ये आम लोगों की भूमिका आप कुछ सैनिकों को दिखा दीजिए, क्योंकि सैनिक के परिवार भी कुछ लोग भाग लिया, तो वो आप इसको आम लोगों में दिखा कर आंसर को ख़त्म कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए, तो ये इस तरह से आप जो है ना कोशिश कीजिएगा कि आंसर के हर एक टर्म को जो है ना डिफाइन करने का। अब दूसरा जो पेज आपको क्वेश्चन का दिया गया है, इसमें पहला क्वेश्चन ये है कि संतावन की क्रांति में नाना साहेब और वीर कुंवर सिंह की भूमिका संक्षेप में दिखाइए। शॉर्ट क्वेश्चन दिया हूँ, लेकिन लिखना आपको 100 से लेके 120 वर्ड के आसपास है। तो क्या करेंगे, सिंपल दो तीन लाइन में लिखेंगे इंट्रोडक्शन कि 1857 क्रांति जो उत्तर और भारत, तो उत्तर और मध्य भारत में फैली, जिसमें जहां या जिसमें नाना साहेब और वीर कुंवर सिंह एक नेतृत्वकर्ता के रूप में उभर कर सामने आते हैं। इतना लिखने के बाद तब आप लिखेंगे क्या, नाना साहेब की भूमिका। फिर लिख देंगे नाना साहेब की भूमिका, इसको ऐसे बॉक्स में घेर देंगे। इसको बोलते हैं फ्लो चार्ट बना के आंसर लिखना। ये ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और इसको अच्छा खासा मार्क्स भी मिलता है। तो नाना साहेब की भूमिका फिर लिख देंगे, फिर यहाँ से निकालेंगे एक में लिख देंगे एक लाइन में। देखिए सिंपल सी बात है, इनके साथ हुआ ये था, इनका जो है ना पेंशन बंद कर दिया गया था, ठीक ना। इसको, इनको जो है ना पेंशन बंद और पूना से इनको निष्कासित करके कानपुर में रहने के लिए बाध्य कर दिया गया था। किनको, नाना साहेब को। ये स्वयं पेशवा घोषित करते हैं, पहली बात तो इस के दौरान, और अपने आप को जो दिल्ली में जो सम्राट बैठे हैं बहादुर शाह के गवर्नर के रूप में ये खुद को पेश करते हैं। मतलब ये इनका ये दो तो ये दिखा दीजिएगा, पेशवा घोषित करते हैं और खुद को ये गवर्नर के रूप में घोषित करते हैं, और कानपुर में ये विद्रोह का क्या कर रहे हैं, नेतृत्व कर रहे हैं। कानपुर हो गया, कल्पी एक जगह है वहाँ भी, और गुप्त योजनाएं बनाने में इनका बड़ा रोल है, गुप्त योजनाएं। और इन्होंने अंग्रेजों के खजाने भी लूटे और यहाँ पर इन्होंने युद्ध सामग्री भी प्राप्त की। इनके सेनापति का जिक्र कर दीजिए, आपका जो तात्या टोपे हैं, अजीजुल्लाह खां हैं, इन्होंने मिलकर क्रांति किया, ठीक ना। और इनकी वजह से कानपुर के आसपास के गांव-गांव तक जो है ना इस विद्रोह की मशाल पहुंची, इनका भूमिका हो गया। फिर इसके बाद आप ऐसे फिर लिखिए वीर कुंवर सिंह की भूमिका, आपको ऑलरेडी पता है इनकी क्या-क्या भूमिका है। चाहे दानापुर के सैनिकों का नेतृत्व प्रदान कर रहे हैं, आरा में समता सरकार का स्थापना कर रहे हैं, आरा में छापामार युद्ध कर रहे हैं, गुरिल्ला युद्ध कर रहे हैं, रोहतास जाके भी सैनिकों का नेतृत्व कर रहे हैं, आजमगढ़ में लड़ाई कर रहे हैं। तो कहने का मतलब कि ये इनके जो है ना गतिविधियों को चार या पांच लाइन में लिखिए, एक लाइन में, दो लाइन में, तीन में, ज़्यादा डिटेल नहीं लिखना है। इतना आपको लिखना है कि एग्जामिनर को ये लगे नहीं इसको आता तो सब कुछ है बट टाइम की कमी है और इसको वर्ड का लिमिटेशन की वजह से इतना लिख पा रहे हैं, ये बहुत लिख पाता है, मतलब ऐसा आपके में दिखना चाहिए। और वही तब दो तीन लाइन में कि इन दोनों की भूमिका को हम एक बड़े लेवल पे देखते हैं, ठीक है। ऐसे करके आप आंसर को ख़त्म कर देंगे। दूसरा क्वेश्चन है, ये भी ये यूपीएससी पूछा है, यूपीएससी पूछा है, ठीक ना, वहाँ से क्वेश्चन ये लिया गया है। तो देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ यूपीएससी और अदर जो स्टेट पीसीएस जो क्वेश्चन पूछता है उसको भी ले तक लिया जाएगा आपके इस आंसर राइटिंग प्रोग्राम में, ध्यान रखिएगा। तो इसमें आप क्या लिखेंगे, देखिए आसान क्वेश्चन है, संतावन की क्रांति में महिला क्रांतिकारी की भूमिका लिखिए, एग्जाम्पल पे चर्चा कर। देखिए जब भी आप कोई भी आंसर लिखें, शॉर्ट हो या लॉन्ग हो, इस बात का कोशिश करें उसको कई डायमेंशन में ब्रेक करने का कोशिश कीजिए। इससे ये होता है आपका कुछ भी छूटता नहीं और आपको बेहतर मार्क्स मिलता है। तो सिंपल आप वही कि 1857 के रिवोल्ट में पुरुष के साथ साथ मेल के साथ साथ फीमेल के भी एक बड़े लेवल पे हमको भागीदारी देखने को मिलती है, ठीक ना। अब यहाँ पे आप लिखिए वुमेन या महिलाओं की भूमिका या रोल, ऐसे लिख के देखिए दो लेवल पर दिखाइए। एक तो जो शासक वर्ग से जुड़ी हुई महिलाएँ थी उनकी भूमिका दिखाई पड़ता है, और आप समान जो कॉमन जो महिलाएँ थी उनकी भी भूमिका दिखाई हमको पड़ती है। शासक वर्ग में आप क्या कीजिएगा, रानी लक्ष्मीबाई को लिखिए, बेगम हजरत महल लखनऊ में जो है उनका दिखाइए, ठीक ना। फिर रानी बाई की एक दासी का नाम था झलकारी बाई, उन्होंने दुर्गा दल बनाया था। फिर एक बिहार में भी एक दो महिलाओं का नोट्स में आपको मिल जाएगा, उसका नाम लिख दीजिएगा, ठीक ना। मतलब कि यहाँ महिलाओं की भूमिका हमको कई लेवल पे दिखाई पड़ता है। एक तो ये लीडरशिप कर रही हैं, नेतृत्व कर रही हैं, कौन, रानी लक्ष्मीबाई या बेगम हजरत महल, ठीक ना। लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, आत्मबल में वृद्धि कर रहे हैं, एक महिला होके भी विद्रोह कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, अंग्रेजों से लड़ रहे हैं, युद्ध जीत भी रही है, तो यही इनका भूमिका हो गया। इतना आप लिख देंगे शॉर्ट में। चलिए तीसरा जो क्वेश्चन यहाँ शॉर्ट में आपको दिया गया है वो है कि 1857 क्रांति के दौरान बिहार के जितने भी रिवोल्यूशनरीज हैं उनका क्या मेन एक्टिविटी था, क्या गतिविधि था, वो आपको ब्रीफ में डिस्कस करना है। तो ये आसान स्टेट एंड फॉरवर्ड क्वेश्चन है। मेनली जो बिहार में गतिविधि होता है ये फैक्ट हो गया, ये क्या हो गया, फैक्चुअल आपका आंसर हो गया। आप इसमें क्या करेंगे, वही कि जल्द ही बिहार इस जो विद्रोह जब पहुंचता है तो यहाँ पे आप किस किस का जिक्र करेंगे, फ्लो चार्ट ही बना देंगे। देवघर में बारह जून का जिक्र कर देंगे, यहाँ जो रोहिणी गांव में जो थर्टी टू नंबर के रेजिमेंट के सैनिकों ने विद्रोह किया, ठीक ना, यहाँ से क्रांति की शुरुआत होती है। फिर आप आइए पटना तीन जुलाई को पीर अली के नेतृत्व में लिखिए, यहाँ लॉयल की हत्या करते करते हैं ये, ठीक ना। फिर आप आइए दानापुर में, जहाँ पच्चीस जुलाई को दानापुर सैनिकों सैनिक पहुँच गया और यहाँ जो यहीं से आपका वीर कुंवर सिंह का भी देख सकते हैं, आरा में पैरेलल गवर्नमेंट बना और फिर मुजफ्फरपुर तक ये विद्रोह फैला। तो ऐसे करके जो है ना आप तमाम गतिविधियों को एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट लिख दीजिएगा। और अगर हो सके तो बिहार का ऐसे करके मैप भी एक बना दीजिएगा, कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ, एक अच्छे मार्क्स के लिए, ठीक। बाकी वही निष्कर्ष में एक लाइन लिख दीजिएगा कि इस प्रकार बिहार के क्रांतिकारी ने में भूमिका काफ़ी सराहनीय और उल्लेखनीय रही, जिस वजह से आगे जाके हमारा जो है ये बिहार का ज़मीन जो है ना स्वतंत्रता संघर्ष के लिए भी उर्वर रही, ऐसे करके लिख दीजिएगा, ठीक ना। चौथा क्वेश्चन जो है ना इसमें ये बहुत आसान है कि संतावन की क्रांति में आखिर कौन सा वो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल था जिससे विद्रोह फेल हो गया ये।
इसके असफलता के पीछे कौन कौन से कारक जिम्मेदार थे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको मैं नहीं बताता हूँ। आप असफलता के जो भी पाँच छः पॉइंट है ना उसको आप खुद से लिखिएगा, हालांकि आपको मोनाफा मिल जाएगा, वहाँ से भी आप उसको एक बार देख के इसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ तक। चलिए अब जो ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है कि संतावन का जो विद्रोह का परिणाम, consequences of revolt of 1857 का डिस्कस करना है और उसके इम्पोर्टेंस को भी, महत्व को भी बताना है। तो दो की टर्म है, एक तो इसका परिणाम लिखना है, दूसरा इसका कई लोगों को लगता होगा परिणाम और इम्पोर्टेंस तो एक ही चीज़ है, नहीं, ये दोनों अलग-अलग चीज़ है, आपको दोनों अलग-अलग लिखना पड़ेगा। कैसे वो बताता हूँ, चलिए देखिए। दो की टर्म है, आप चूंकि लॉन्ग क्वेश्चन है तो 50 भूमिका में, 50 निष्कर्ष में, बाकी तीन सौ साढ़े तीन सौ बड़ा बॉडी पार्ट में देंगे। क्वेश्चन को पढ़िए, कहता है कि डिस्कस the परिणाम जो है इसका चर्चा करते हुए इसके महत्व को भी लिखिए। मतलब मोटा मोटी अगर आप 50 लिखिए निष्कर्ष में, 50 डालिए, सॉरी 50 भूमिका में, 50 निष्कर्ष में, बाकी 300 वर्ड के आसपास लगभग आप यहाँ 180 वर्ड परिणाम में, बाकी 120 वर्ड महत्व में चर्चा कर सकते हैं, 120 130 वर्ड चर्चा कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए अब आइए इसको कैसे कैसे लिखा जाए। देखिए मैं बताया की टर्म दो चीज़ है, ठीक है ना। अब वही आप भूमिका, अब इतना आंसर लिखने के बाद अब तो आप इंट्रोडक्शन लिखने सीख ही गए होंगे। आप देखिए इंट्रोडक्शन जब भी लिखा तो कोशिश करें कि इस दोनों चीज़ों का जिक्र हो। सिंपल लिखा कि 1857 का जो क्रांति है, पिछले 100 वर्षों में जो ब्रिटिश ने जो भी पॉलिसी अपनाई उसके खिलाफ हुआ, ठीक ना। इस विद्रोह, हालांकि विद्रोह को दबाया गया, लेकिन इसका जो परिणाम, इसका महत्व जो है ये इस तरह से इस उभर के सामने आता है कि हमारे आगे के नेशनल मूवमेंट में एक बड़ा जो है मार्गदर्शक के रूप में दिखाई पड़ता है। या और भी कोई आप अब देखिए, मैं जितना बार बोलूँगा वो भूमिका मेरा अलग अलग हो जाएगा, वो आप, आप ऐसे ही कुछ अपने लेवल पे लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और बाकी नोट्स में तो कई इंट्रोडक्शन आपको ऑलरेडी लिखा गया है, ठीक। तो चलिए, तो यहाँ पे अगर आप इसके परिणाम का जिक्र कीजिएगा, कंसिक्वेंस का जिक्र कीजिएगा, तो क्या क्या लिख सकते हैं। देखिए इसमें आप जो लिखेंगे पहला, हाँ देखिए इसमें थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिखने के बाद थोड़ा बहुत क्या करेंगे कि दिखा देंगे कि पहले फ्लो चार्ट में मेरठ में, फिर आपका दिल्ली में, फिर लखनऊ में, फिर कानपुर में, फिर ऐसे करके आपका इलाहाबाद में, फिर झांसी में, पटना में, ऐसे एक फ्लो चार्ट बना दीजिएगा जहाँ जहाँ विद्रोह का प्रसार प्रसार हुआ, ठीक ना। तब कुछ कुछ जो है ना इसमें परिणाम में सिंपल आप दिखाइएगा, हाँ कुछ उद्देश्य दिखाइएगा कि इसका उद्देश्य ये ये था, बट लेकिन वह पूरे सफल नहीं हुआ, लेकिन फिर भी इसको परिणाम और महत्व हम निम्न रूप में देख सकते हैं। कुछ एक पचास वर्ड इसमें भी आप खर्च कीजिएगा। अब इसका ये परिणाम या कंसिक्वेंस में क्या लिखिएगा, पहला पॉलिटिकल में क्या, राजनीतिक में क्या हो रहा है, मुगल शासन का अंत हो रहा है, कंप सॉरी मुगल शासन का अंत हो रहा है, कंपनी के शासन का भी अंत हो रहा है, सेना में कई तरह के परिवर्तन किए गए, ये भी लिखिएगा, ठीक ना। और जितने भी देशी रियासत थे उसके खिलाफ अंग्रेजों ने अपनी नीति क्या कर ली, बदल ली, उसको सबको आप तीन चार पॉइंट में जो भी बात बोला उसको आप लिख दीजिएगा, ठीक ना। अगला जो इसमें आप क्या लिखिएगा परिणाम में, कि आर्थिक में क्या हो रहा है कि यहाँ पे अब जो है ना पूंजी निवेश किया गया ब्रिटिश के द्वारा जो है ना, अब हमारे देश में इन्वेस्टमेंट, कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, रेल का, तार का, इसमें पैसा लगाया जा रहा है ताकि भारत के हर एक क्षेत्रों तक अपनी पहुँच और मतलब कि जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके अपने देश का जो इंडस्ट्री है उसको बढ़ाया जा सके, ठीक ना, ये लिखिएगा। फिर सामाजिक और कल्चर में जब आइएगा, सोशियो और कल्चर जो परिणाम में, सिंपल सी बात है, अंग्रेज अब हमारे देश में जो भी सुधार करते थे जैसे सती प्रथा या विधवा विवाह होना चाहिए, ये सब पर वो अब हमारे देश के इंटरनल लोगों के जीवन में जो है ना अब हस्तक्षेप करने से वो अपने आप को बचना शुरू कर रहा है, ठीक ना, ये ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे आप जब आइएगा, हाँ एक और है, फूट डालो और शासन करो, क्योंकि हिंदू मुस्लिम एकता देख के यहाँ ये डर गया अंग्रेज और उसने कहा कि नहीं, डिवाइड एंड रूल का कॉन्सेप्ट किया। इसलिए देखिएगा आपको ये सेंसस जाति जनगणना करवाता है, हिंदू मुस्लिम जब तक कि गोलबंद हो सके, जाति के आधार पर लोगों को बांटने की कोशिश करता है। आगे 1909 में मार्ले मिंटो एक्ट भी ला देता है। तो ऐसे करके जो ना इसका फूट डालो और राज करो की नीति निकल के सामने आती है। अब देखिए इसमें अगर आप इतना परिणाम लिखने के बाद अब इसके इम्पोर्टेंस को जब लिखेंगे तो सिंपल इसमें क्या क्या दिखाएँगे कि इसमें सबसे पहले अगर शॉर्ट टर्म इम्पोर्टेंस तो यही हुआ कि हमारे देश के लोगों में ये जगह कि नहीं, ब्रिटिश की जो पॉलिसी है ना वो काफ़ी ख़तरनाक है। क्या है? ख़तरनाक है। हम लोग जो आपस में लड़ते हैं उसको नहीं लड़के हमको इकट्ठा होना पड़ेगा। ये तो तत्कालिक, और देखिए इसी वजह से आप देखिएगा ना कि इस क्रांति के बाद ही छोटे-छोटे पॉलिटिकल पार्टी बनना शुरू हो जाता है, ठीक ना, चाहे बंगाल में देखिएगा, महाराष्ट्र में देखिएगा, और अंततः जाके 1885 में आपको कांग्रेस की स्थापना हो जाती है। ये तुरंत ये 20 साल के अंदर का प्रभाव दिखाई पड़ेगा आपको, ठीक ना, महत्व इसका तो ये दिखा दीजिएगा। तब आप देखिए मेनली इसको लॉन्ग टर्म को देखिए, देखिए लॉन्ग टर्म को आप कई लेवल पर दिखाइए। पहला तो ये दिखाइए कि इस विद्रोह में कई सारे लोग लीडरशिप कर रहे थे, नेतृत्व कर रहे थे। तो आगे आप देखिएगा, आगे के नेशनल मूवमेंट में भी जो है ना नेतृत्वकर्ता के रूप में आप देखिएगा, चाहे गांधी जी हो, पटेल जी हो या सुभाष चंद्र बोस हो, ये सब उभर के तिलक जी सामने आते हैं। क्योंकि यहाँ भी आप वीर कुंवर सिंह, रानी लक्ष्मीबाई जैसे लोगों ने क्या कर रहे हैं, इस विद्रोह का नेतृत्व प्रदान कर रहे हैं। आगे भी एक परंपरा हमको दिखाई पड़ता है कि नेतृत्व के स्तर पे महत्व। दूसरा आप देखिएगा कि नहीं, यहाँ का इसका कार्यक्रम देखिएगा, यहाँ भी कार्यक्रम में क्या था कि भाई एक किसी मतलब कि रोटी और को जो है ना यहाँ प्रतीक के रूप में लाया गया, ठीक ना। उसके बाद जो है ना रोटी और कमल के रूप में इसको प्रतीक के रूप में लिया गया। कई गुप्त योजनाएँ बनाई गई इस रिवोल्ट के दौरान, और जो आगे के जाके देखिएगा हमारे नेशनल मूवमेंट में भी ऐसा हमको दिखाई पड़ता है। दूसरा अगर यहाँ पार्टिसिपेशन के आधार पर देखिएगा जनभागिता के आधार पर देखिएगा तो क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या किसान, क्या मजदूर, क्या सैनिक, क्या रजवाड़े, सब लोग भाग ले रहे हैं ना। तो आगे भी नेशनल मूवमेंट में ये हमको दिखाई पड़ता है। ये ऐसे करके आप इम्पोर्टेंट देखा। उसके बाद आप यहाँ दिखाइएगा कि कहीं ना कहीं जो है इस रिवोल्ट का एक तो बड़ा महत्व ये है कि आज़ादी का बीजारोपण यहाँ हो रहा है और जाके आगे जाके हमको उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या मिल रहा है, आज़ादी मिल रहा है, ठीक ना। तो ऐसे करके जो है ना आप इसके इम्पोर्टेंस को चार पांच पॉइंट में अगर दिखाएंगे तो ज़्यादा आपको अच्छा रहेगा। और अंतिम वही निष्कर्ष कि इस प्रकार अगर देखा जाए तो संतावन की क्रांति जहां भारत पर ब्रिटिश नियंत्रण को स्पष्ट रूप से और भी मजबूत किया गया, क्योंकि अब क्राउन का शासन आ गया, अब वायसराय का पद आ गया, और दूसरी ओर भारतीयों में नेशनलिज्म, हाँ यहाँ पे राष्ट्रवाद का विकास भी लिख दीजिएगा इंपॉर्टेंस में, राष्ट्रवाद या नेशनलिज्म का भी डेवलपमेंट हो रहा है, जो कहीं ना कहीं अगले सौ वर्षों की जो राजनीति ने इस देश से ब्रिटिश को यहाँ से क्या कर दिया, भगा दिया। तो इसका कंसिक्वेंसेस और परिणाम अलग लिखिए और महत्व को भी क्या कीजिए, अलग दिखाइए। आपके नोट्स में इस चीज़ का जिक्र है, मॉडल आंसर में आपका जिक्र है, आप वहाँ से भी इसको हेल्प ले सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इस 45 मिनट के वीडियो को आप अच्छे से देखिए, जिस तरह से बताया गया है, ठीक ना, आ, उसको कीजिए। जो रफ पेज में आपने चीज़ों को लिखा है उसको अब आंसर का रूप देना है। क्या करना है, तो कोशिश कीजिएगा ब्लैंक पेज पे लिखिए। क्या कीजिए, ब्लैंक पेज पे ऊपर क्वेश्चन लिख दीजिएगा और बाकी यहाँ पे आ, जितना चीज़ बताया गया है आप उसको चार पेज या पाँच पेज जितना होगा। और राइटिंग थोड़ा सा सही कीजिएगा, मतलब कि लिखावट शुद्ध होना चाहिए। और कई लोग क्या करते हैं अशुद्ध, देखिए अभी आप लोग ग्रेजुएशन करके यहाँ आए हैं, अगर अगर कई मैं कॉपी देखता हूँ स्वतंत्रता ऐसे वो लोग नहीं लिखते हैं। अगर स्वतंत्रता आपको लिखना है तो वो क्या करते हैं, इसे स्व लिखते हैं, फिर ओ लिखते हैं, कितना खतर कितना गलत है। इंग्लिश में भी कई बार लोग गलत करते हैं लिखने में। तो कोशिश करें कि स्पेलिंग गलती ना हो, क्योंकि आपसे ये उम्मीद अभी नहीं किया जा सकता है। इसको लिखिए, अच्छे से लिखिए और इसको ग्रुप में सबमिट कीजिए। जितना जल्दी सबमिट आप कर दें तो उतना आपके लिए क्या होगा, बेहतर होगा। तो अब फिर आ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसको लिखिए। तब तक के लिए thank you.